नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तीसरी बार रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये वीडियो। दो बार ऐसी ऐसी अड़चने आई है कि एक एक घंटा रिकॉर्ड करने के बाद मेरे को वापस से हटाना पड़ा इसको, तो बहुत दिल से बुरा लग रहा है, पर कोई बात नहीं। एक बार पंद्रह मिनट रिकॉर्ड कर लिया, फिर से रिकॉर्ड करना पड़ा। एक बार एक घंटा लगभग रिकॉर्ड कर लिया, फिर से रिकॉर्ड करना पड़ा। पता चला माइक ही ऑफ रह गया। दिमाग खराब हो जाता है भाई, दिमाग। चलिए, मैंने आपको पिछली मैराथन में परसेंटेज वन टू, लाभ हानि, छूट, है ना, ये सब मैंने आपको पढ़ा दिया है। दो क्लास में परसेंटेज खत्म, एक क्लास में प्रॉफिट एंड लॉस, दो क्लास में डिस्काउंट खत्म। अभी हम पढ़ रहे हैं Simple Interest। ये एसएससी, रेलवे, व्यापम, बैंकिंग सारे एग्जाम्स को कवर करेगा, ठीक है। बाकी आप हमसे Whatsapp पे या टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए इस नंबर पे हमें Whatsapp पे मैसेज कर दीजिएगा। लड़कियां भी आसानी से जुड़ सकती है, किसी का किसी को नंबर नहीं दिखता है, बेझिझक होकर सारी लड़कियां Whatsapp ग्रुप में हमारे जुड़, जुड़ सकती है, कोई भी किसी के नंबर नहीं देख सकता है, है ना। तो लड़कियां बेझिझक जुड़ सकती है इसमें। चलिए, मैं पहला बेसिक टाइप पढ़ाने वाला हूं आपको, है ना, पर मैं चाहता हूं कि पहले आपको कुछ बेसिक जानकारी हो जाए, ठीक है। मूलधन क्या होता है? मूलधन होता है वो राशि जो किसी से आप उधार लेते हो या किसी को आप उधार देते हो, उधार ली गई या उधार दी गई राशि मूलधन है। साधारण ब्याज यानी कि आपने किसी को राशि उधार दी एक साल के लिए, तो वो आपकी राशि का एक साल तक इस्तेमाल करेगा। एक साल इस्तेमाल करने के बाद आपको राशि वापस लौटा देगा। तो जो राशि लौटाएगा उसके साथ में कुछ देगा भी सही आपको कि यार मैंने तुम्हारी राशि यूज़ करी, इसके बदले तुम लो सौ दो सौ रुपये ले लो, वही ब्याज है आपका। <coughs> ये ब्याज है। तो अगर मूलधन के साथ में जो वो राशि एक्स्ट्रा दे रहा है ब्याज के रूप में, मूलधन धन ब्याज, उस टोटल राशि को बोलते हैं मिश्र धन, है ना। ब्याज दर क्या होती है? तो ये होती है सौ रुपये पर, सौ रुपये पर एक वर्ष में, एक वर्ष में आने वाला ब्याज, सौ रुपये पर एक वर्ष में आने वाला ब्याज ही ब्याज की दर होती है। ये बात याद रखना। सौ रुपये पर, सौ रुपये, हर चीज का आधार सौ होता है। सौ रुपये पे कितने साल? एक साल। सौ रुपये है, सौ रुपये, सौ रुपये पे एक साल, one year, one year, one year में जो भी ब्याज आएगा ना, वही ब्याज ही ब्याज की दर है, ठीक है। एक प्रभावी ब्याज होता है, यानी कि टोटल ब्याज होता है। जैसे मैंने आपको किसी, कोई राशि उधार दी, दस परसेंट ब्याज लूंगा ऐसा बोल दिया मैंने आपको, ध्यान से समझना, मैंने आपको दस हज़ार रुपये उधार दिए और मैंने आपको बोल दिया मैं आपसे दस परसेंट ब्याज लूँगा हर साल, दस परसेंट ब्याज हर साल लूँगा, तो मैंने कहा तीन साल के बाद आप कितना ब्याज दोगे? आप कहेंगे तीस परसेंट। मैंने कहा ये लो एक काम करो, बीस परसेंट ब्याज देना आप मेरे को दो साल तक। तो आप बोलोगे बीस परसेंट अगर मैं दो साल तक ब्याज दूंगा तो हर साल बीस परसेंट, तो दो साल का बीस बीस चालीस परसेंट ब्याज होगा। तो ये जो टोटल ब्याज है ना, इसी को हम कहते हैं प्रभावी ब्याज, कि हर साल मैं आपसे कितना ब्याज ले रहा हूँ, पाँच परसेंट, तो दो साल का ब्याज कितना बनेगा, पहले साल पाँच परसेंट, दूसरे साल पाँच परसेंट, टोटल ब्याज दस परसेंट। जो दस परसेंट है ना टोटल ब्याज, वही प्रभावी ब्याज होता है। कुल ब्याज बोलना ज़्यादा आसान है उसको।
टोटल मैं इसको नौ टाइप में कवर करवाऊंगा। पहले हम बेसिक टाइप पढ़ेंगे इसका, Simple Interest का, फिर एन गुना पैटर्न पढ़ेंगे इसमें। एन गुना एक टाइप है, मैंने बनाया है, आप इस पे मत जाना, इतने टाइप है, आपने ऐप में नहीं पढ़ाए हैं, इसमें नहीं पढ़ाए, उसमें नहीं पढ़ाए। ये मैंने अपनी मर्जी से, क्योंकि ये सारे लेटेस्ट क्वेश्चन हैं 2024 के, 23 के, 24 के, इनको मैंने अपने हिसाब से कैटेगरी में अरेंज करा है, तो अपने हिसाब से कोई भी टाइप के नाम दे दिए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता टाइप वाइज से, है ना। पर फिर भी टाइप वाइज पढ़ेंगे अपन तो समझने में आसानी होगी। एक अधिक ब्याज का टाइप दे दिया है ना, मूलधन ज्ञात करने का टाइप दे दिया, किस्तें पढ़ेंगे अपन इसमें, विविध प्रकार पढ़ेंगे, कुल ब्याज और ब्याज में अंतर पढ़ेंगे, दर और समय निकालने पर आधारित सवाल पढ़ेंगे, और ब्याज जब बराबर हो तो कैसे करेंगे, सब समझेंगे अपन, ठीक है। चलिए, आपको एक जनरल चीज पता ही होगी, है ना, कि साधारण ब्याज जो Simple Interest होता है वो बराबर होता है P into R into T बट्टे सौ, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। ये हमारा साधारण ब्याज करने का, साधारण ब्याज ज्ञात करने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, याद रखिएगा इसको, है ना। यूज बहुत कम होगा या तो ना के बराबर ही होगा, होगा ही नहीं। एक आध सवाल कभी जिससे जल्दी हो जाएगा इससे तो उससे कर लेंगे, बाकी तो सवाल फॉर्मूले से होगा ही नहीं कोई भी सवाल, ठीक है। चलिए, साधारण ब्याज पे पैसा उधार दिया जाता है, दिया जाता था, बारह साल बाद इसका साधारण ब्याज धन का तीन बटे पाँच हो जाता है। <clears throat> मैंने आपको क्या बोला, ये लो बारह साल के लिए पैसे लेके जाओ, तो जो साधारण ब्याज होगा ना वो धन का तीन बटे पाँच हो जाएगा। मतलब मैंने आपको कुछ भी पैसा उधार दिया ना, तो आप उसका जो जो बारह साल के बाद जो ब्याज बनेगा उसका Simple Interest, वो उस मूलधन का तीन बटे पाँच हो जाएगा। तो मैंने कहा मान लेता हूँ मैंने आपको प्रिंसिपल सौ रुपये उधार दिए थे, तो सौ का तीन बटे पाँच निकालो कितना होगा, साठ होगा, यानी कि वो साठ रुपये ब्याज बन जाएगा। तो सौ रुपये पे साठ रुपये का ब्याज आ गया टोटल, वो भी कितने साल में आया, बारह साल में। तो बारह साल में साठ रुपये का ब्याज आया, तो एक साल में कितने का ब्याज आया, पाँच रुपये का। यानी कि मैंने अभी बोला था कि सौ रुपये पे, सौ रुपये पे, सौ रुपये पे, सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज ही ब्याज की दर कहलाता है। सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज, सौ रुपये पे, सौ रुपये पे एक साल का ब्याज पाँच रुपये आया तो ब्याज ही हमारा पाँच परसेंट ब्याज की दर हो जाएगा, ठीक है। यहां समझना, पाँच साल के लिए मूलधन और साधारण ब्याज का रेशो ये है, मूलधन यानी कि प्रिंसिपल, साधारण ब्याज यानी कि Simple Interest, इन दोनों का रेशो कितना आ गया, दस अनुपात सात, तो ये आ गया दस अनुपात ये आ गया सात।
है ना। ये प्रिंसिपल आ गया, ये Simple Interest आ गया। प्रिंसिपल आपका कितना आ गया है, सौ रुपये। अच्छा मैं आपको एक बात बता दूं, <coughs> कोई भी सवाल आपको दिखे ना, प्रिंसिपल को हमेशा सौ मान लीजिएगा। जैसे ये दस है, क्या इसको सौ बनाना आसान है? आप बोलोगे हाँ, अगर एक जीरो चिपका दूंगा इधर, मतलब इसको दस गुना कर दूंगा तो दस गुना इसको भी करना पड़ेगा, सत्तर, तो ये सौ हो गया। अब सौ पे गणना करना आसान है किसी भी सवाल की, तो सौ रुपये पे टोटल ब्याज आया सत्तर रुपये, और सत्तर रुपये टोटल ब्याज कितने साल का है, पाँच साल का। तो अगर सत्तर रुपये पाँच साल का ब्याज आएगा तो एक साल में कितने का ब्याज आएगा, चौदह रुपये का। समझ में आया? यानी कि सौ रुपये पर एक वर्ष में जो ब्याज आता है वो चौदह रुपये का आता है, तो ब्याज की दर भी हमारी चौदह ही परसेंट बनेगी। ऑप्शन नंबर डी आंसर आएगा हमारा। ठीक है, ये देखो पाँच साल में कोई एक सौ रुपये की राशि है जिसका साधारण ब्याज मूलधन का दो बटे पाँच है, मतलब जो भी राशि है उसका जो Simple Interest है ना वो इस प्रिंसिपल का दो बटे पाँच है। तो मैंने कहा प्रिंसिपल को अगर मैं सौ रुपये मान लूँ तो सौ रुपये का दो बटे पाँच क्या होगा, चालीस रुपये। सौ रुपये का दो बटे पाँच चालीस रुपये होगा, तो सौ का दो बटे पाँच चालीस रुपये, यानी कि चालीस रुपये का ब्याज आया पाँच साल में। तो चालीस रुपये का ब्याज आया पाँच साल में, तो एक साल में कितने का ब्याज आया, आठ रुपये का। एक साल में आठ रुपये का ब्याज आया, यानी कि सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज ही ब्याज की दर होगी। आठ परसेंट आपके सवाल का आंसर आएगा। ठीक है, देखो भाई ईमानदारी से बोलता हूँ, मन मेरा बहुत ख़राब हो गया है क्योंकि इसको तीसरी बार रिकॉर्ड करना पड़ रहा है मेरे को। पहली बार दिमाग ख़राब हो गया है, मतलब वो कहते हैं ना एक अच्छा मन होता है, एक थोड़ा सा कम अच्छा मन होता है। शायद कम अच्छे मन से पढ़ा रहा हूँ क्योंकि वही चीज़ मुझे तीसरी बार पढ़ानी पड़ रही है। पहली बार पढ़ाया एक टेक्निकल समस्या, दूसरी बार पढ़ाया माइक ऑफ रह गया, तीसरी बार पढ़ा रहा हूँ, अभी तो चालू है। ठीक है, देखो भैया, एक राशि ने साधारण ब्याज पर कुछ राशि उधार ली, चार वर्षों के बाद उसने ऋणदाता को नौ बटे पाँच रुपये वापस किए। देखो एक आदमी है, उसने पैसा उधार लिया है और चार साल के बाद उसने कितना लौटाया है, नौ बटे पाँच। यानी कि नौ बटे पाँच का क्या मतलब हुआ, ध्यान से समझना। नौ बटे पाँच लिखा हुआ है, इसका मतलब यह है कि उधार उसने कितना लिया था, पाँच रुपये, और लौटाया कितना उसने, नौ रुपये। तो इसका मतलब पाँच रुपये उधार लेके गया था और वापस देने आया नौ रुपये, यानी कि चार रुपये उसमें क्या है, ब्याज है। यानी कि प्रिंसिपल उसने पाँच रुपये उधार लिया था और जो Simple Interest उसने चुकाया वो चार रुपये का चुकाया। क्लियर है? तो मैंने कहा पाँच रुपये के Simple Interest, पाँच रुपये के प्रिंसिपल पे चार रुपये Simple Interest चुकाया, वो भी चार साल के बाद। तो मैंने कहा प्रिंसिपल को सौ बना लें क्या अपन? मैंने कहा बिल्कुल। मैंने कहा इसको सौ कैसे बनाओगे? आप बोलोगे पाँच को सौ बनाने के लिए बीस का गुणा करना पड़ेगा। तो बीस पंजे कितना आ गया, सौ आ गया। बीस चौके कितना आ गया, अस्सी आ गया। यानी कि सौ रुपये पे अस्सी रुपये का टोटल ब्याज आया है, वो भी चार साल के बाद। तो चार साल के बाद अस्सी रुपये का ब्याज आया, चार साल के बाद अस्सी रुपये का ब्याज, तो एक साल के बाद बीस रुपये का ब्याज आया।
यानी कि सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज बीस रुपये है, यही मेरी ब्याज की दर होगी। देखो ये देखो, मिटाया भी नहीं है मैंने, समझ रहे हो, ये मिटाया, मतलब सब स्क्रीन पे मिटाया मैंने जितना लिखा हुआ था, पर ये फिर भी रह गया। देखो पूरा दिमाग खराब हो गया यार। देखो, राम ने साधारण ब्याज पे एक निश्चित राशि निवेश की, तीन वर्षों में वह अपने आप का पाँच बटे चार गुना हो गई। मैंने कहा ये प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है। अगर वो पाँच बटे चार गुना हो गई, यानी कि वो राशि चार थी तो वो पाँच हो गई, यही मतलब हुआ इसका। पाँच बटे चार गुना हो गई यानी कि एक सौ पच्चीस परसेंट हो गई। तो सौ रुपये दे दी, अगर उधार लेके गया था तो एक सौ पच्चीस रुपये उसने लौटाए, समझ रहे हो। सौ और एक सौ पच्चीस का अनुपात निकालोगे तो चार पाँच आ जाएगा, यानी कि वही पाँच बटे चार हो गई। ठीक है, चलिए मैंने कहा प्रिंसिपल को सौ बना सकते हैं क्या? मैंने कहा हाँ, चार को सौ बनाने के लिए पच्चीस का गुणा करना पड़ेगा। तो मैंने कहा पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि यानी कि यानी कि यानी कि एक बात बताओ, सौ रुपये एक सौ पच्चीस रुपये हो गए तो ब्याज कितना आया? पच्चीस रुपये का, है ना। आप चाहें तो अमाउंट की वैल्यू लिखे ही ना आप, आप मुझे एक बात बताओ, पाँच बटे चार गुना हो गई, चलो मैं लिख लेता हूँ, कोई बात नहीं, है ना। तो पच्चीस रुपये का ब्याज आया, पच्चीस रुपये का ब्याज आया, और पच्चीस रुपये का ब्याज कितने साल में आया? तो आप बोलेंगे तीन साल में, यानी कि तीन साल में, तीन साल में पच्चीस रुपये का ब्याज आता है, तो एक साल में कितने का ब्याज आएगा? तीन अट्ठे चौबीस, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, एट पॉइंट थ्री थ्री रुपये का, यानी कि सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज ही ब्याज की दर हो जाएगी क्या? ठीक है, ये बताइए, पाँच साल का Simple Interest, पाँच साल का जो साधारण ब्याज है वो मूलधन के पच्चीस परसेंट के बराबर है। यानी कि एक बात बताओ, ये प्रिंसिपल है, ये Simple Interest है, है ना। तो प्रिंसिपल अगर मैं सौ रुपये मान लूँ तो Simple Interest कितना आ गया उसके पच्चीस परसेंट के बराबर, यानी कि पच्चीस रुपये हो गया। क्लियर है? ठीक है, एक बात बताओ, पाँच साल के बाद साधारण ब्याज पच्चीस रुपये है, तो अगर ये पाँच साल का ब्याज है पच्चीस रुपये, तो एक साल का ब्याज कितना आया? पाँच रुपये, है ना। ध्यान से समझना, यानी कि सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज पाँच रुपये है, है ना। अब ये क्या बोल रहा है कि कितने साल लगेंगे उसको ब्याज को मूलधन के बराबर होने में, मतलब ब्याज मूलधन के बराबर हो जाए। एक बात बताओ, सौ रुपये पर, सौ रुपये पर एक साल का ब्याज कितना आया? पाँच रुपये। इस सौ रुपये पे एक साल का ब्याज कितना आया? पाँच रुपये। ये बोल रहा है कि जो ब्याज है वो मूलधन के बराबर कब होगा, यानी कि ये पाँच रुपये का Simple Interest आया, तो ये जो Simple Interest पाँच रुपये आया है ना, ये Simple Interest सौ रुपये कब होगा, मूलधन के बराबर क्या कब होगा? तो मैंने कहा अगर मूलधन के बराबर करना है, यानी कि इसको सौ रुपये के बराबर करना है Simple Interest को, तो मैंने कहा पाँच रुपये का Simple Interest आता है एक साल में, तो सौ रुपये का Simple Interest कितने साल में आएंगे? पाँच का सौ कितने गुना है? बीस गुना, यानी कि टाइम भी बीस साल लगेंगे आपको, तो बीस साल लग जाएंगे आपको गुड्डू पूरा सौ रुपये का ब्याज आने में। क्लियर है? बहुत सिंपल है। ये बताइए कितने वर्षों में, कितने वर्षों में किसी धनराशि का इतने परसेंट की दर से ब्याज मूलधन के बराबर हो जाएगा? क्या बात है, कितने वर्षों में किसी धनराशि पर इतने परसेंट की दर से जो ब्याज है वो मूलधन के बराबर होगा, ब्याज मूलधन के बराबर हो जाएगा इतने परसेंट की दर से। एक काम करें अपन, इसको ऐसे डायरेक्टली भी कर लो, क्योंकि ना तो मुझे प्रिंसिपल दे रखा है यहाँ पे, ना मुझे अमाउंट दे रखा है यहाँ पे, ना मुझे Simple Interest दे रखा है। जैसे इस सवाल में क्या होता था कि प्रिंसिपल नहीं दे रखा होता था तो अपन प्रिंसिपल मान लेते थे कि सौ रुपये है, तो उस उसका ब्याज दे रखा था कि ब्याज जो है वो मूलधन का पच्चीस परसेंट है। अब ये सवाल में क्या है कि समय पूछा है, रेट दे रखी है खाली, ना तो Simple Interest दिया ना प्रिंसिपल दिया, बस दोनों बोल दिया कि बराबर है। तो एक ही तरीका है कि प्रिंसिपल और Simple Interest दोनों, देखो मैं ऐसे बता देता हूं, आपने एक चीज पढ़ी है कि साधारण ब्याज हमेशा होता है किसके बराबर, P into R into T बटे सौ, पी आर टी बटे सौ के बराबर होता है। ये बेसिक सा जनरल फॉर्मूला है। ऐसा इसका प्रयोग वैसे नहीं करें तो भी आंसर हो जाएगा, वो भी बता दूंगा, पर इससे जल्दी हो जाएगा। कैसे? देखो साधारण ब्याज जो है वो मूलधन के बराबर हो जाएगा कितने साल के बाद, तो मैंने कहा साधारण ब्याज अगर मान लेता हूँ सौ रुपये है तो प्रिंसिपल भी सौ रुपये हो जाएगा। अरे प्रिंसिपल सौ रुपये है तो साधारण ब्याज भी सौ रुपये हो जाएगा, पर कितने साल के बाद होगा वो टाइम निकालना है। रेट हमें दे रखी है, देखो रेट कितनी है, सात दूनी चौदह और छः बीस, बीस बटे सात, यानी कि बीस बटे में सात आ गया, और ये परसेंटेज का बटे का सौ है ही सही, और इंटू टाइम पीरियड पूछा है आपसे कि टाइम कितना लगेगा, ये आपका सवाल है। मैंने कहा देखिए ये सौ से सौ कटेगा, ये बीस से ये सौ कटेगा, बीस पंजे सौ, तो ये सात का मल्टीप्लाई होते ही पैंतीस साल लगेंगे, यानी कि टाइम आ गया थर्टी फाइव ईयर्स, पैंतीस साल आपका आंसर हो गया। ये डायरेक्ट हो गया सवाल आपका, क्लियर है। इसको आप ऐसे करना चाहो तो रेशो से भी बना सकते हो, जैसे मैंने कहा देखो ये प्रिंसिपल है, अगर मैं सौ रुपये प्रिंसिपल मान लूँ, ध्यान से समझना है ना, सौ रुपये प्रिंसिपल मान लूँ, तो ये बोल रहा है ब्याज के बराबर कब हो जाएगा, तो इसका मतलब प्रिंसिपल और साधारण ब्याज दोनों सौ सौ रुपये हो जाए, तो अमाउंट कितना होगा, दो सौ रुपये हो जाएगा, है ना, दो सौ रुपये हो जाएगा। ठीक है, टाइम पीरियड पूछा है, एक काम करो ऐसे ही कर लो, यहाँ और फंस फंस जाओगे उल्टा, है ना। साधारण ब्याज भी प्रिंसिपल के ही बराबर हो जाए, तो प्रिंसिपल मैं आमतौर पे सौ मानता हूँ, तो प्रिंसिपल सौ तो Simple Interest भी सौ हो जाए। तो सवाल बस ये इतना सा ही है, और ये बहुत आसान तरीका है, है ना। ये आपको जनरली फॉर्मूला है Simple Interest निकालने का, है ना, रटा रटना नहीं चाहिए, ये बेसिक जनरल फॉर्मूला है, वैसे ही याद होना चाहिए अपने को कि प्रिंसिपल पे ही तो रेट इंटू टाइम ये टोटल ब्याज है, आर रेट परसेंट है, ये पूरा आर आर परसेंट हो गया, तो प्रिंसिपल का आर इंटू टी ही टोटल ब्याज होता है। जो प्रभावी ब्याज होता है, देखो मैं आपको बताता हूँ, प्रभावी ब्याज मैंने बताया नहीं बताया, ये जो प्रभावी ब्याज है ये रेट है, ये टाइम है, रेट इंटू टाइम है तो टोटल ब्याज होता है। तो ध्यान देना, प्रभावी ब्याज जो होता है ना, है ना, प्रभावी ब्याज जो होता है वो हमेशा, है ना, कुल ब्याज हमेशा बराबर होगा किसके, रेट इंटू टाइम के, याद रखना ये। तो रेट में टाइम का मल्टीप्लाई कर दोगे यही टोटल ब्याज हो जाएगा आपका। क्लियर है, है ना, ठीक है। ये बताइए, एक निश्चित धनराशि आठ वर्ष में इक्कीस परसेंट की दर से साधारण ब्याज पर का उसी धनराशि पे इक्कीस वर्ष में साधारण ब्याज की दर से साधारण ब्याज से रेशो बताओ। उसी धनराशि पर, यानी कि धनराशि कांस्टेंट है हमारी, ठीक है ना, साधारण ब्याज का रेशो बताना है हमें। मैंने कहा मान लेता हूं इधर सौ रुपये प्रिंसिपल है, तो सौ रुपये प्रिंसिपल पे इक्कीस परसेंट की दर से, है ना, इक्कीस परसेंट की दर से जो आठ साल का ब्याज है, और उसी धनराशि पे यानी कि सौ ही रुपये पे इक्कीस साल के लिए समान दर पे, दर भी सेम है, रेट भी सेम है, रेट भी वही इक्कीस परसेंट आ गई, जो इन दोनों का Simple Interest होगा वो कितना होगा। तो मैंने कहा ये Simple Interest ही तो है, ये रही मूलधन, ये रही दर, ये रही समय, और ये परसेंटेज हटाओगे तो बटे में सौ, तो मूलधन दर समय बटे सौ, मूलधन दर समय बटा सौ। तो मैंने कहा ये इक्कीस परसेंट से और सौ, एक सौ गुणा इक्कीस से सौ गुणा इक्कीस कट जाएगा, आठ अनुपात इक्कीस में आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर पहला। तो ध्यान रखना, इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हो कि अगर देखो हम जनरली फॉर्मूला जानते हैं, है ना, एक तरीका तो ये हो गया आठ अनुपात इक्कीस का निकालने का आंसर आ गया आपका, ठीक है। चलिए एक चीज़ और समझ ही लो इसके साथ में आप बहुत अच्छे से, ठीक है, ये एक तरीका हो गया इसको करने का, है ना। दूसरा तरीका क्या है समझना, दूसरा तरीका ये है कि <clears throat> दूसरा तरीका कि देखो हम जानते हैं साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है principal into rate into time बटे में सौ, है ना, बटे में सौ का कोई मतलब नहीं है क्योंकि आर परसेंटेज है वो, है ना, आर परसेंटेज लिख सकता हूं मैं इसको। मैंने कहा मुझे साधारण ब्याज का रेशो चाहिए। अब हमें क्या बोला हुआ है कि प्रिंसिपल भी कांस्टेंट है, रेट भी कांस्टेंट है, तो जो प्रिंसिपल भी कांस्टेंट हो रेट भी कांस्टेंट हो, तो मैंने ये कहा यहाँ से, है ना, कि P कॉमा आर क्या है, कांस्टेंट है, P और आर क्या है, कांस्टेंट है, स्थिर है, बदल ही नहीं रहे हैं। जो यहाँ मूलधन था वही यहाँ मूलधन है, जो यहाँ रेट थी वही यहाँ रेट है, खाली समय समय दे रखा है मेरे को, है ना। तो मैंने कहा क्या फिर अगर P और R दोनों ही कांस्टेंट है तो मैं इन दोनों को हटा सकता हूं, और अगर इन दोनों को हटाऊंगा तो एक कांस्टेंट का मल्टीप्लाई होगा, यानी कि जो साधारण ब्याज होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा टाइम के।
ये बात आपके समझ में आई? यानी कि अगर साधारण ब्याज बढ़ेगा तो टाइम भी बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा तो ब्याज भी बढ़ेगा, सीधी बात है, यही मतलब होगा इसका। साधारण ब्याज टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, तो जो Simple Interest का रेशो होगा वही टाइम का रेशो होगा, और जो टाइम का रेशो होगा वही Simple Interest का रेशो होगा। अगर मुझे इन दोनों में देखना है तो टाइम दे रखा है आठ और इक्कीस, तो देखिए दोनों के टाइम का रेशो कितना आ गया, आठ अनुपात इक्कीस। तो मैंने कहा, मुझे पूछा है Simple Interest का रेशो, तो Simple Interest का रेशो पूछे तो वो भी आठ अनुपात इक्कीस ही रहेगा। ये आपके सवाल का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात याद रखना। ठीक है, बड़े बड़े डेंजर सवाल जब आएंगे तो उसमें ये कॉन्सेप्ट बहुत काम आने वाला है, जहाँ जहाँ पे ये लगेगा वहाँ वहाँ पे। ठीक है, एक तो आप बेसिक फॉर्मूले से कर सकते हो, वो तो एक ही है, ये भी पता होना चाहिए आपको। <clears throat> ये बताइए, दो वर्ष में बारह हजार रुपये पर देय राशि क्या होगी जब क्रमिक वर्ष में साधारण ब्याज की दर नौ परसेंट दस परसेंट है। यानी कि आपको मैंने बारह हजार रुपये उधार दिए थे दो साल के लिए, बारह हजार रुपये मैंने आपको दो साल के लिए उधार दिए थे, और मैंने बोला था पहले साल में तुमसे दस, नौ परसेंट ब्याज लूंगा और दूसरे साल दस परसेंट ब्याज लूंगा। आपने बोला पहले साल नौ परसेंट ब्याज, दूसरे साल दस परसेंट ब्याज, टोटल मिला के दस और नौ उन्नीस परसेंट ब्याज। यानी कि आप मेरे को चुकाओगे कितना, उन्नीस परसेंट ब्याज के साथ में एक सौ उन्नीस परसेंट चुकाओगे। भाई सौ परसेंट तो मेरा मूलधन है, हंड्रेड परसेंट तो सौ परसेंट तो मेरा मूलधन दोगे ही दोगे आपको, प्लस उन्नीस परसेंट ब्याज दोगे। उन्नीस कहाँ से आया? पहले साल का ब्याज नौ परसेंट, दूसरे साल का ब्याज दस परसेंट, दो दस और नौ उन्नीस परसेंट ब्याज चुकाओगे। यानी कि मुझे बारह हज़ार रुपये का आप कितना ब्याज चुकाओगे, उन्नीस परसेंट। तो बारह हज़ार का उन्नीस परसेंट निकाल के जोड़ूं, इसकी बजाय मैं डायरेक्ट इसका एक सौ उन्नीस परसेंट ही निकाल लूँ। ठीक है, चलिए देखो ये दो जीरो से दो जीरो कटेगा। अब आप भी जानते हो, देखो दो तरीके हैं अपने पास। पहला तरीका है कि एक ही ऑप्शन होगा ये वाला। कैसे पता चला? तो मैंने कहा देखो इस बारह में एक चार होता है, चार दिया बारह, चार चार से कटने वाला वही नंबर होता है जिसके आखिरी के दो अंक चार से कटे। पचास चार से कहाँ कटता है, खाली अस्सी कटता है। यही आंसर आ गया। बाकी आप यूनिट डिजिट भी देख सकते हो कि ये जीरो आएगा और नौ में दो का गुणा करते ही नौ दूनी अठारह की आठ आएगा। ऐसा ऑप्शन जिसमें अस्सी हो, अस्सी एक ही ऑप्शन में है, तो one four two eight zero ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, पच्चीस सौ रुपये का निवेश बारह परसेंट के साधारण ब्याज की दर से किया जाए तो मिश्रधन इतने रुपए के बराबर हो जाएगा। देखिए ये कहना चाह रहा है सवाल में कि ये प्रिंसिपल है आपका और ये अमाउंट है। भाई ये कह रहा है प्रिंसिपल आपका पच्चीस सौ रुपये है, है ना। आप एक काम करो ना, अमाउंट नहीं, यहाँ Simple Interest लिख लो डायरेक्ट, है ना। मैंने कहा ये Simple Interest कितना आएगा भाई, पच्चीस सौ रुपये उन पचास सौ हो गए, ब्याज कितने का है, चौबीस सौ रुपये का। बोलो किसी को कोई समस्या है क्या? हो ही नहीं सकती। मैंने कहा दो जीरो से दो जीरो काट लो, है ना। इसको सौ बना सकते हैं क्या? बिल्कुल बना सकते हैं। मैंने कहा इसको सौ बनाने के लिए चार का गुणा करना पड़ेगा, तो पच्चीस चौके सौ आ जाएगा। यानी कि प्रिंसिपल मेरा सौ रुपये आ गया, तो चौबीस चौके ये छियानवे रुपये आ गया। यानी कि सौ रुपये पे छियानवे रुपये का ब्याज आया, वो भी कितने साल में, मुझे नहीं पता। अब मुझे एक बात पता है कि ये जो ब्याज है ना, ये टोटल ब्याज है। दिस ब्याज इज अवर टोटल ब्याज।
दिस ब्याज इज अवर टोटल ब्याज। तो ये कैसे आता है? कुल ब्याज क्या होता है, प्रभावी ब्याज क्या होता है? Rate percent into time. Rate percent का टाइम में मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो छियानवे आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ गुड्डू कि रेट परसेंट तो हमें गिवन है बारह परसेंट, तो बारह परसेंट में कितने का गुणा करें कि छियानवे परसेंट ब्याज आ जाए? तो बारह अट्ठे छियानवे होता है, तो टाइम पीरियड आठ साल ही रहा होगा। आठ साल आपके सवाल का आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो बोलो, मुंह तो खोलो। ये बताओ, एक बैंक साठ हजार रुपये की राशि पे साधारण ब्याज के रूप में पंद्रह सौ रुपये देता है, यानी कि बैंक वाले ने बोला है कि साठ हजार पे पंद्रह सौ रुपये का ब्याज मिलेगा। तो बताइए साधारण ब्याज की दर कितनी है? और ये इसने ये बोला है कि एक साल में ब्याज मिलेगा, ये एक वर्ष में, एक वर्ष में, है ना। तो साठ हज़ार पे पंद्रह सौ रुपये का ब्याज मिला एक साल में, तो एक साल में ब्याज आया पंद्रह सौ रुपये का। किस पे? ब्याज हमेशा मूलधन पे आता है, मूलधन यानी कि साठ हज़ार पे। तो ये ब्याज आपका कितना परसेंट है? सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज ही ब्याज की दर कहलाएगी। Rate of rate of interest कितना आ जाएगा? मैंने कहा ये चार जीरो से चार जीरो कट जाएंगे, तीन से काट दो, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूना छः, और पाँच का आधा हो जाएगा ढाई परसेंट। तो टू पॉइंट फाइव परसेंट आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा, ढाई परसेंट आपके सवाल का आंसर आ जाएगा। बोलो क्लियर है? चलिए ये बताइए, नौ हज़ार पाँच सौ रुपये आठ परसेंट की दर से कितने साल के बाद इतने रुपये हो जाएंगे? मैंने कहा ये देखो ग्यारह हज़ार सात सौ अस्सी हो रहे हैं, तो देखो पाँच सौ वो उधार ले लो तो वो दस हज़ार हो गए, और ये कितने हैं सत्रह सौ अस्सी, यानी कि सत्रह पाँच बाईस सौ अस्सी आ गया। यानी कि अगर मैं प्रिंसिपल और यहाँ Simple Interest लिखूँ तो प्रिंसिपल तो नौ हज़ार पाँच सौ हो गया, और साधारण ब्याज क्या हो गया, इसमें से वो घटा दो, या पाँच सौ वहाँ से लो, सत्रह सौ अस्सी यहाँ से लो, सत्रह पाँच बाईस सौ अस्सी आ गया, तो ये बाईस सौ अस्सी रुपये आ गया। क्लियर है? बहुत अच्छे से क्लियर है। मैंने कहा एक काम करते हैं, इसको सौ बना सकते हैं क्या? देखो ज़बरदस्ती नहीं है किसी सवाल में सौ बनाना, नहीं बन रहा हो तो नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। चलो मैंने कहा एक काम करते हैं, काट दो पहले, जीरो से जीरो कटेगा, उन्नीस से कट रहा है, उन्नीस पंजे पंचानवे, उन्नीस एकम उन्नीस, बीस इक्कीस बाईस, तीन बचा, उन्नीस दूना अड़तीस। मैंने कहा अब ये सौ बन सकता है। मैंने कहा इसको सौ बनाने के लिए दो का गुणा कर दो, तो पचास में दो का गुणा करते ही सौ बनेगा, बारह दूना चौबीस हो गया है। क्लियर? अब मैंने कहा देखो सौ रुपये पे चौबीस रुपये का ब्याज आया टोटल, ये टोटल ब्याज है यानी कि प्रभावी ब्याज है। तो टोटल ब्याज हमेशा रेट परसेंट और टाइम का गुणा करने पे आता है, ध्यान रखना, रेट परसेंट और टाइम का गुणा करने पे आता है। टोटल ब्याज कितना है, तो रेट हमारी आठ परसेंट है, तो रेट हमारी आठ परसेंट है, आठ में कितने का मल्टीप्लाई करें कि चौबीस आया, आपको भी मालूम है तीन का, तो टाइम पीरियड आपका तीन साल आ जाएगा, ये आपके आंसर आ जाएगा। बोलिए ठीक है। चलिए ये बताओ, चार सौ रुपये दो साल और चार महीने के बाद तीन सौ अठहत्तर रुपये का ब्याज मिल रहा है, चौबीस सौ रुपये पे इतने का ब्याज मिल रहा है, वो भी दो साल चार महीने के बाद, ठीक है, दो साल और चार महीने हैं।
मैंने कहा देखो इनको करने के और भी ढेरों तरीके हैं, आपको मैं एक सिंगल लाइन में सॉल्व करवा सकता हूँ। ये जो तीन सौ अठहत्तर रुपये का ब्याज आया, ध्यान देना ये किस पे आया, ब्याज हमेशा मूलधन पे आता है, चौबीस सौ रुपये पे आया है ना, और वो भी कितने साल में आया, दो साल चार महीने में। तो देखो दो साल तो पूरे पूरे हैं, चार महीने हैं, इनको साल में बदलने के लिए बारह का भाग दो, तो चार एकम चार, चार तिया बारह, यानी कि तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन, तो ये सात बटे तीन वर्ष में आया है ना। ये बटे का तीन कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो हमें रेट निकालना है तो इंटू सौ कर लीजिए। एक तरीका तो ये हो गया डायरेक्ट, है ना। इससे भी आंसर आ जाएगा आपका कि दो जीरो से दो जीरो कट कर लीजिए, तो सात से काट दीजिए, सात पंजे पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है, तीन अट्ठे चौबीस, आठ सत्ते छप्पन, है ना। रेट ऑफ इंटरेस्ट सेवन परसेंट आ जाएगी आपकी, सेवन परसेंट ऑप्शन नंबर पहला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सेवन परसेंट आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गई। एक तरीका तो ये है इसको करने का, ठीक है। चलिए एक तरीका ये हो गया आपका। दूसरा तरीका क्या हो गया, ऐसे ही सारे सवाल कर सकते हैं अपन, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले, टोटल, है ना, ठीक है। मैंने कहा देखिए अगला सवाल, मतलब इसको आप ऐसे समझिए कि ये प्रिंसिपल है और ये Simple Interest है। प्रिंसिपल चौबीस सौ रुपये है, Simple Interest कितने रुपए है, थ्री सेवेंटी एट है। तीन से काट दें इसको अपन, तीन अट्ठे चौबीस, तीन एकम तीन, है ना, तीन दूनी छः, तीन छंग अठारह, दो से काट दें इसको अपन, चार सौ बार, दो छंग बारह, दो तिया छः, ये आपका टोटल चार सौ रुपये पे ब्याज आया है। एक तो ये तरीका है कि आपने थ्री सेवेंटी एट को ऐसे काटा पीटी करी, अब यहाँ सौ नहीं बन रहा है, आप बोलो सौ बन कैसे नहीं रहा, अपन बना सकते हैं। मैंने कहा कैसे, मैंने कहा देखो एक चौथाई कर दें क्या इसका, एक चौथाई, चार सौ का एक चौथाई करेंगे तो क्या आएगा, सौ आ जाएगा, तो ये सौ बन गया। चार का भाग यहाँ दे दो, तो मैंने कहा ये क्या आ गया, तिरसठ बटे चार आ गया। सौ रुपये पे ये टोटल ब्याज है, यानी कि ये जो तिरसठ बटे चार आया है ये दो चीज़ों का गुणा करने पे आया है, एक तो रेट परसेंट का और एक टाइम का। तो मैंने कहा ठीक है, रेट परसेंट कितना है आर इंटू टाइम कितना है, तो दो सही दो साल है और चार महीने हैं, चार महीने है डिवाइड बाय बारह करो, चार एकम चार, चार तिया बारह, तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन, यानी कि ये सात बटे तीन आ गया, है ना। तो ये रेट इंटू टाइम बराबर कुल ब्याज आ गया। एक तरीका है, मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपको, ये बहुत जगह थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी हो जाएगा, बहुत जगह आसान कर देगा सवाल। तो ये है तिरसठ बटे चार के बराबर, तो तिरसठ बटे चार के बराबर आ गए, तो सात नौ में तिरसठ आ गया, तीन नौ में सत्ताईस बटे चार आ गया, तो रेट आपकी कितनी आ गई, सत्ताईस बटे चार।
चार छंग चौबीस, चार छंग चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, तीन बचा तीस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचा चार पंजे बीस, six point seven five, six point seven five. अरे तो फिर मैंने पहले गड़बड़ करी होगी कहीं, सिक्स पॉइंट सेवन फाइव आंसर आना चाहिए, यहाँ गड़बड़ हो गई है कहीं मेरे से, देख लेता हूँ भाई दोबारा से। तीन सौ अठहत्तर रुपये का ब्याज आया, वो भी चौबीस सौ रुपये पे। कितने साल में आया भाई? दो साल चार महीने हैं, हाँ, यानी कि सात बटे तीन साल में, तो सात बटे का तीन गया ऊपर, तो इंटू सौ की वैल्यू निकालो, सात पंजे पैंतीस, छत्तीस सैंतीस अड़तीस, तीन बचा अड़तीस, हाँ कट नहीं रहा ना बाबू, ठीक है, सात से नहीं कट रहा है ये, मैंने कहा नहीं कट रहा है ना, तो देखो तीन से कटेगा, तीन अट्ठे चौबीस, छप्पन का भाग देना पड़ेगा, या आधा भी कर सकते हो, दो चौके आठ, दो एकम दो, दो अठे सोलह, दोनों में अठारह, सात से काट दें, सात दूनी चौदह, चार बचा सात सत्ते उनपचास, सत्ताईस बटे चार, वही सत्ताईस बटे चार यानी कि छः पॉइंट पचहत्तर, तो आंसर आ जाएगा डी वाला, है ना, ठीक है। अरे समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है ना, सत्ताईस बटे चार यानी कि छः पॉइंट पचहत्तर आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये भी एक तरीका है, ये भी एक तरीका है, जिससे आपको फास्ट लगे समझने में, कुछ चीज़ें लिखना नहीं पड़ती है ऐसे बताने में, ठीक है। बाकी कुछ प्रमोशन कर लेता हूँ अपने भी। <laughs> हमारा कॉम्बो बैच शुरू हो गया है, मतलब शुरू क्या हो गया है, कंप्लीट है अपने आप में। ये मैथ्स फाउंडेशन रीजनिंग फाउंडेशन का लाइव चल रहा है ये, नहीं ये हो गया है कंप्लीट, सॉरी। ये सारे एग्जाम्स के लिए आप ले सकते हो दो साल के लिए, पाँच सौ निन्यानवे रुपये में आप मैथ्स फाउंडेशन रीजनिंग फाउंडेशन दोनों पढ़ सकते हो। व्यापम फाउंडेशन योद्धा बैच, यानी कि मध्य प्रदेश की कोई भी परीक्षा की तैयारी करना हो तो ये रामबाण है। ऐसे ही एसएससी का फाउंडेशन बैच लेना है तो आप ले सकते हो सात सौ निन्यानवे रुपये। ये सारे दो दो साल के लिए हैं बैच ऊपर वाले। फिर आप अगर रेलवे का बैच लेना चाहते हो तो दो सौ निन्यानवे रुपये में, मतलब जीडी का बैच चार सौ निन्यानवे में अवेलेबल है, और महिला पर्यवेक्षक का आपको पढ़ना है तो तीन सौ निन्यानवे रुपये में आप तैयारी कर सकते हो यहाँ पे। अब टाइप नंबर टू पे चलते हैं हम, पहले समय देखेंगे, समय है हमारे पास अभी तो। आज मेरा समय इसलिए बर्बाद हो गया ना यार, वो एन गुना हो। चलिए ये सवाल करिए अब आप।
देखिए, एक राशि साधारण ब्याज पे पंद्रह वर्षों के लिए पंद्रह वर्षों में स्वयं का तीन गुना हो जाएगी तो रेट बताना है। कोई राशि पंद्रह साल में तीन गुनी हो गई, मान लेते हैं ये प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है, मान लेता हूँ प्रिंसिपल सौ रुपये था तो ये तीन गुनी हो गई, यानी कि अमाउंट तीन सौ रुपये बन गया। तो सौ रुपये तीन सौ रुपये हो गए, तो ब्याज कितने रुपये का आ गया? दो सौ रुपये का। तो दो सौ रुपये का ब्याज आया है, ध्यान से समझना, दो सौ रुपये का ब्याज आया है, कितने साल में आया ये? पंद्रह साल में। तो अगर पंद्रह साल में दो सौ रुपये का ब्याज आया तो एक साल में कितने का आया, वही निकालना है मेरे को, क्योंकि सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज ही ब्याज किधर होगी, तो इसको डिवाइड कर दो, वही आंसर है। मैंने कहा पाँच से काट दे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौके बीस, चालीस बटा तीन यानी कि तेरह सही एक बटा तीन, ये आपके सवाल का आंसर आएगा, तेरह सही एक बटा तीन, तेरह सही एक बटा तीन रुपये ब्याज आया। तो सौ रुपये पे एक साल में आने वाला ब्याज ही ब्याज की दर होती है, ठीक है। कोई धन नौ वर्ष में तीन गुना हो गया, मतलब ये प्रिंसिपल है सौ रुपये और ये अमाउंट है, कितने गुना हो गया ये? तीन गुना, यानी कि तीन सौ हो गया। तो ब्याज कितने का आया? दो सौ रुपये का। ये टोटल ब्याज है दो सौ रुपये, है ना। ये रेट और टाइम का मल्टीप्लाई करने पे आता है। तो मैंने कहा देखो ये रेट इंटू टाइम करने पे आएगा, तो रेट और टाइम का मल्टीप्लाई करोगे तो दो सौ आना चाहिए। मैंने कहा टाइम हमें पता है नौ साल, नौ में कितने का गुणा करें कि दो सौ आ जाए। मैंने कहा दो सौ लाना है तो दो सौ ऊपर लिख दो, और नौ में गुणा करना है तो मुझे नौ से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पे नौ से नौ कटेगा, दो सौ बचेगा, तो ये दो सौ बटे नौ हो जाएगा। तो रेट हमारी दो सौ बटे नौ आ गई। एक बटे नौ होता है ग्यारह पॉइंट ग्यारह, दो बटे नौ होता है बाईस पॉइंट बाईस, और बाईस पॉइंट बाईस ये होता है आपका ऑप्शन नंबर डी वाला। नहीं आया समझ में? कोई बात नहीं है। देखो ये दो सौ रुपये है, दो सौ रुपये का ब्याज आ रहा है, कितने साल में आ रहा है? नौ साल में। तो नौ साल में दो सौ रुपये का ब्याज आया, तो एक साल में कितने का आएगा? दो बटे नौ गुणा सौ। दो सौ को क्या दो गुणा सौ लिख सकता हूँ बटे नौ, तो ये कितना आ गया? बाईस सही दो बटा नौ। बेसिक सवाल थे, इसमें और भी टाइप पढ़ाऊंगा पर आगे आएंगे वो सवाल, है ना। दो गुना तीन गुना एन गुना हो जाए, वो टाइप मैंने शायद आगे ले लिया है, इसी में डाल देना था, गलती हो गई, है ना। चलो आगे पढ़ेंगे इसको बाकी का। अधिक ब्याज पे आधारित क्या सवाल बनता है देखो, पी और क्यू समान धनराशि को सात और आठ साल की अवधि के लिए इतने परसेंट की दर से ऋण दी गई थी।
यदि उनके द्वारा भुगतान किए गए ब्याज में एक सौ बहत्तर रुपये का अंतर था तो प्रत्येक को ऋण पर दी गई धनराशि कितनी थी, बताइए। देखो मैंने किसी को सात साल के लिए और आठ साल के लिए पैसा लोन पे दिया है, मैंने पी को पैसा दिया है, क्यू को भी पैसा दिया है। मैंने इसको सात साल के लिए दिया है, मैंने इसको पैसा दिया है आठ साल के लिए, है ना। मैंने इसको साढ़े आठ परसेंट की दर पे उधार दिया है। मैंने इसको बोला साढ़े आठ परसेंट ब्याज लूँगा भैया, सॉरी साढ़े आठ नहीं, एट पॉइंट सिक्स परसेंट। इसको भी बोला कि एट पॉइंट सिक्स परसेंट ब्याज लूँगा। तो यदि उनके द्वारा ब्याज में इतने का अंतर है, मुझे मालूम है पी कितने का ब्याज देगा, ये रेट है ये टाइम है, रेट इंटू टाइम प्रभावी ब्याज यानी कि टोटल ब्याज आएगा। तो पी ने इतने रुपए का ब्याज दिया, क्यू ने इतने रुपए का ब्याज दिया, और जो भी ब्याज आया इनमें ब्याज में अंतर दे रखा है मुझे कितने का, तीन सौ साठ का, सॉरी एक सौ बहत्तर का, एक सौ बहत्तर रुपये का ब्याज का डिफरेंस दे रखा है। तो मैंने कहा इन दोनों का मल्टीप्लाई करके घटाना है, उसी की वैल्यू एक सौ बहत्तर है। तो मैंने कहा मल्टीप्लाई करके घटाना है, इसकी बजाय कॉमन लेके घटा दो। मैंने कहा जब मल्टीप्लाई इसका होगा और इसका होगा और फिर घटाना है, तो मैंने कहा इन दोनों का मल्टीप्लाई इन दोनों का मल्टीप्लाई में 8.6 तो कॉमन रहेगा, तो 8.6 बाहर निकाल लो। तो 8 साल में से 7 साल गए तो एक साल बचा, और एक का गुणा 8.6 में कर भी दोगे तो 8.6 ही आ जाएगा। इन दोनों को जब आपस में घटाओगे तो 8.6 कॉमन आ गया, और 8 साल और 7 साल में अंतर एक का आया, तो इसकी वैल्यू ये दे रखी है 172 है ना, 8.6 है ये। मैंने कहा एक काम करते हैं, यहाँ से जब पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो लगेगा इधर, और छियासी का डबल होता है ये, यानी कि एक की वैल्यू 20 गुना हो गई। तो हमसे क्या पूछा है, प्रत्येक को कितना पैसा दिया गया था। भाई जो भी दिया गया था दोनों को बराबर राशि दी गई थी, तो मुझे 100% निकालना है, तो 100% 2000 के बराबर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। एक राशि को 4 साल के लिए साधारण ब्याज पे दिया जाए, अगर रेट में उससे चार परसेंट, पाँच परसेंट ब्याज ज़्यादा ले लूँ तो मुझे ब्याज पाँच सौ बीस रुपये ज़्यादा मिलेंगे। मैंने एक बंदे को बोला कि बेटा एक काम कर, 4 साल के लिए पैसा उधार लेके जा जा 4 साल के लिए मैंने कुछ पैसा उधार दिया, 4 साल के बाद इतना रुपये जो भी है ब्याज दे देना मेरे को। एक बात हो गई अपनी, है ना, कि ले पी रुपये पकड़, आर परसेंट की दर से टी साल के बाद दे देना। फिर मैंने क्या करा कि मैंने एक कंडीशंस रख दी कि एक काम कर रहे, तेरे को आर परसेंट ब्याज देना था ना, पाँच परसेंट और लूंगा मैं तेरे से ब्याज, यानी कि आर प्लस पाँच परसेंट लूंगा, आर प्लस आर प्लस पाँच परसेंट। तो इसका मतलब ये है कि हर साल पाँच परसेंट ब्याज अब ज़्यादा लूंगा मैं आपसे। तो अगर हर साल पाँच परसेंट ज़्यादा ब्याज लूंगा तो मैं ऐसे चार साल दें, आप तो चार साल तक पैसा रखोगे, तो अगर हर साल मैं पाँच परसेंट अधिक ब्याज लूंगा आपसे तो चार साल तक टोटल चार पंजे बीस परसेंट अधिक ब्याज लूंगा मैं आपसे। तो अगर बीस बीस परसेंट अधिक ब्याज लूंगा तो मुझे इतने रुपए टोटल अधिक मिलेंगे। इसका मतलब चार पंजे बीस परसेंट की वैल्यू हमें दे रखी है है ना। ये टोटल ब्याज एक्स्ट्रा आया है, एक्स्ट्रा ब्याज दे रखा है कि जो ब्याज आपको आना है वो तो आएगा ही आएगा, पर अगर आप ब्याज की दर पाँच परसेंट अधिक रखोगे ना तो ब्याज भी सीधी बात है ज़्यादा बनेगा, एक्स्ट्रा बनेगा। तो अगर हर साल पाँच परसेंट ज़्यादा ब्याज लोगे तो चार साल तक चार पंजे बीस परसेंट एक्स्ट्रा ब्याज लोगे आप, तो इस बीस परसेंट की वैल्यू पाँच सौ बीस है। तो बताओ हंड्रेड परसेंट कितना होगा। अब बीस को सौ बनाना है तो पाँच गुणा करेंगे, तो इसको भी पाँच गुणा कर दो तो जीरो, पाँच दूना दस, पाँच पंजे छब्बीस, छब्बीस सौ रुपये। बीस परसेंट कैसे आया समझ में आया? रेट इंटू टाइम किया है मैंने और कुछ नहीं, रेट इंटू टाइम यानी कि पाँच परसेंट इंटू चार यानी कि टोटल बीस परसेंट ब्याज। एक राशि पर चार साल के लिए चौदह परसेंट की दर से जो साधारण ब्याज है वो राशि पे आठ साल के लिए साधारण ब्याज दर से इतने रुपए कम है, और समान दर से, दर हमारी समान है। मैंने दो लोगों को पैसे दिए, एक ए को दिया, एक बी को दिया। ए को मैंने दिया चार साल के लिए और मैंने ए को बोला कि बेटा तेरे से हर साल चौदह परसेंट ब्याज लूँगा। मैंने बी को भी पैसे उधार दिए और मैंने उसको बोला बेटा तू आठ साल के लिए लेके जा, लेकिन तेरे को तेरे से भी चौदह परसेंट ही ब्याज लूँगा। तो जो आठ साल के लिए पैसा लेके गया है, रेट तो दोनों को चौदह परसेंट ही ब्याज देना है दोनों को। जो आठ साल के लिए पैसा लेके गया है वो इस पहले वाले से चार साल के लिए ज़्यादा एक्स्ट्रा लेके गया है, तो वो मुझे उन चार सालों का एक्स्ट्रा ब्याज देगा क्या? और वही एक्स्ट्रा ब्याज या या पहला बंदा जो है वो दूसरे वाले से कम ब्याज देगा मेरे को। एक ही बात है यार, वो ज़्यादा देगा या ये कम देगा, आठ साल चार साल का अंतर ही तो है। तो ये इतने रुपए कम ब्याज देगा या ज़्यादा ब्याज देगा, जो भी है। तो मैंने कहा दोनों का डिफरेंस निकाल लो। तो मैंने कहा पहले बंदे को मैंने चार साल के लिए उधार दिया, पहले बंदे को मैंने चार साल के लिए उधार दिया, दूसरे बंदे को मैंने आठ साल के लिए पैसा उधार दिया। मैंने इसको बोला तू चौदह परसेंट ब्याज देना, दूसरा बंदा भी मुझे चौदह परसेंट ब्याज देगा। मैंने कहा इन दोनों ब्याज में अंतर कितने का है? मैंने कहा इन दोनों का मल्टीप्लाई करके घटाना है तो फोर्टीन परसेंट इंटू फोर आ गया ये, और ये क्या आ गया फोर्टीन परसेंट इंटू आठ। तो मैंने कहा इन दोनों में डिफरेंस कितने का है? फोर्टीन परसेंट तो कॉमन आ गया, आठ में से चार आ गया तो चार, यानी कि fourteen percent into four, fourteen percent into four की वैल्यू हमें कितनी गिवन है? छः हज़ार एक सौ साठ रुपये। तो आपको हंड्रेड परसेंट निकालना है। मैंने कहा एक काम करें चार से काट दें क्या? आप बोलोगे चार से कटेगा पंद्रह बार, चार बार, जीरो बार। अब चौदह से काट दें इसको? मैंने कहा हाँ, तो बिल्कुल चौदह से काट दोगे तो देखो चौदह एकम चौदह, चौदह एकम चौदह, जीरो, एक सौ दस। प्रिंसिपल निकालना है तो सौ परसेंट की वैल्यू निकालना है, सौ परसेंट की वैल्यू एक सौ दस और ये डबल जीरो, ग्यारह हज़ार रुपये आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी के रूप में आपका। क्लियर?
ये बताइए, बारह परसेंट की दर से बत्तीस परसेंट के, बत्तीस परसेंट वर्ष के लिए, बत्तीस परसेंट वर्ष क्या होता है भाई? बत्तीस वर्ष होगा ये। दस परसेंट की दर से बयालीस परसेंट वर्ष, परसेंट क्या छापा है ये, पी के छापा है। देखो ये बोल रहा है किसी धनराशि पे बारह परसेंट की दर से बत्तीस साल के लिए साधारण ब्याज और दस परसेंट की दर से बयालीस साल के लिए साधारण ब्याज का जो अंतर है वो इतना है। मतलब मैंने पहले प्राणी को पैसा दिया बारह परसेंट की दर से बत्तीस साल के लिए और दूसरे बंदे को दिया मैंने दस परसेंट की दर से बयालीस साल के लिए। तो मैंने कहा इधर से और इधर से जो ब्याज मिलेगा उनका अंतर हमें दे रखा है बारह दूना चौबीस की चार, दो बचा, बारह तिया छत्तीस और दो अड़तीस, तीन सौ चौरासी परसेंट ब्याज मिलेगा यहाँ से, और यहाँ से चार सौ बीस परसेंट ब्याज मिलेगा। ये जो भी ब्याज है इन ब्याज का अंतर हमें दे रखा है कितना, मैंने कहा ये सोलह हो गया और बीस वो हो गया, छत्तीस परसेंट ब्याज मिलेगा। छत्तीस परसेंट है ना हमारा, वो हमारा तीन सौ साठ के बराबर है, यानी कि दस गुना है, तो सौ परसेंट भी कितना आ जाएगा, दस गुना, सौ परसेंट का दस गुना हज़ार रुपये आ जाएगा। कोई गड़बड़ यानी गड़बड़, एक हज़ार क्यों आ रहा है, एक जीरो एक्स्ट्रा क्यों आ रहा है? ये छत्तीस परसेंट आएगा ना, बीस और दस तीस, छः छत्तीस, सही बात है, छत्तीस परसेंट तीन सौ साठ है तो दस गुना है, तो सौ का दस गुना, यानी कि यहाँ पर ये छत्तीस सौ होना चाहिए फिर हमारा, ठीक है ना, ये छत्तीस सौ हो जाएगा यहाँ पे, है ना, अगर वो छत्तीस सौ होगा ना तभी ये संभव है, है ना, ये दस गुना हो जाएगा इसका तो, ठीक है, टाइपिंग में इशू है कहीं ना कहीं, तो ये आपके सवाल का आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। एक निश्चित राशि, एक निश्चित धनराशि चार साल के लिए साधारण ब्याज पे उधार दी जाती है, इसे समान समय के लिए ग्यारह परसेंट अधिक दर पे दिया जाए ना तो इतने रुपये में ज़्यादा ब्याज मिलेगा। मैंने कहा एक काम करो, आपको मैं चार साल के लिए पैसा दे रहा हूँ आर परसेंट पे, तो मैंने कहा एक बंदे को मैंने आर परसेंट की दर से चार साल के लिए पैसा दिया और दूसरे बंदे को मैंने क्या बोला कि ग्यारह परसेंट अधिक दर पे, यानी कि आर परसेंट से ग्यारह परसेंट ज़्यादा, तो आर से ग्यारह परसेंट एक्स्ट्रा, आर प्लस ग्यारह परसेंट की दर से अगर मैं किसी को चार साल के लिए पैसा दूंगा तो दोनों से जो ब्याज मिलेगा ना, उन ब्याज का अंतर हमारा कितना है पता है, तेरह सौ बीस रुपये। मैंने कहा देखो आर गुणा चार है, तो जब चार का गुणा आर में करूंगा तो ये भी चार आर बनेगा, तो ये भी चार आर, ये भी चार आर, कोई मतलब ही नहीं, अंतर तो जीरो हो जाएगा। तो अंतर कहाँ आ रहा है खाली, बस इसका इसमें मल्टीप्लाई करने पे आएगा चवालीस परसेंट, यानी कि इधर से इधर वाला बंदा चवालीस परसेंट ज़्यादा ब्याज देगा, तो इन दोनों में डिफरेंस कितने का आया, फोर्टी फोर परसेंट का। वही फोर्टी फोर परसेंट है तेरह सौ बीस, है ना। तो बताओ सौ परसेंट कितना आएगा? आप बोलोगे ये कितने गुना है, चवालीस तिया तीस गुना है इसका ये, तो इसका भी तीस गुना कर लीजिए, सौ परसेंट का तीस गुना यानी कि तीस सौ, तीन हज़ार रुपये आंसर आ जाएगा हमारा।
क्लियर? बहुत बेसिक सवाल है। एक निश्चित राशि तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज पे एक्स परसेंट की दर से उधार दी जाती है। इसके बजाय यदि राशि वाई अधिक वर्षों के लिए तीन एक्स परसेंट की दर से साधारण ब्याज पे दी जाए ना, तो साधारण ब्याज पहले के ब्याज का सात गुना होगा। अच्छा, मतलब रेशो दे रखा है ब्याज का, ठीक है। देखो ये बोल रहा है किसी बंदे को आप एक्स परसेंट की दर से तीन साल के लिए पैसा उधार दे दो, एक्स परसेंट की दर से तीन साल के लिए पैसा उधार दे दो, या फिर आप उसको वाई वर्ष अधिक के लिए, वाई वर्ष अधिक के लिए तीन एक्स परसेंट पे दे दो, यानी कि तीन एक्स परसेंट पे कोई पैसा उधार दे दो वाई साल एक्स्ट्रा के लिए, यानी कि तीन प्लस वाई साल एक्स्ट्रा के लिए पैसा उधार दे दो। तो अब जो ब्याज मिलेगा ना, ध्यान देना, अब जो ब्याज मिलेगा ना, अब जो ब्याज मिलेगा ये वाला, ये वाला, ये पहले वाले ब्याज का सात गुना है। तो पहले अगर एक रुपये का ब्याज मिलेगा तो अब सात रुपये का ब्याज मिलेगा। क्लियर है? देखो ये सात तिया इक्कीस एक्स आ गया है, तो इक्कीस एक्स आ गया। अच्छा आप एक काम करो ना, और भी सिंप्लीफाई कर लो, ये तीन से तीन कट जाएगा क्या? ये परसेंटेज से परसेंटेज कटेगा, ये ईयर से ईयर कटेगा, साथ में एक्स का मल्टीप्लाई तो ये सेवन एक्स हो गया बराबर, ये एक्स से एक्स का मल्टीप्लाई तीन में तो तीन एक्स प्लस ये एक्स वाई आ गया। अच्छा एक्स से एक्स भी तो कट रहा है, देख गुड्डू ये एक्स से ये एक्स भी कट जाएगा, तो ये सात एकम सात बचा, बराबर कितना आ गया तीन प्लस वाई आ गया, तो वाई बराबर कितना आ गया चार वर्ष, चार वर्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर आ जाएगा। वाई की वैल्यू चार बनेगी हमारी। बेसिक सवाल एकदम। मूलधन ज्ञात करना, ठीक है, कितना बड़ा टाइप है भाई ये, दो तीन सवाल है, चलो कर लेते हैं, है ना, क्योंकि आज थोड़ा सा लेट हो गए यार, मैं थोड़ा उलझ गया था, तो वरना आज अपन और पूरा टॉपिक ही कंप्लीट करवा देता मैं, पर अब समय का है जो भी है, समय का खेल है। साधारण ब्याज को एक निश्चित दर पर एक धनराशि तीन वर्ष के बाद इतने रुपए हैं और चार वर्ष के बाद इतने रुपए हैं, तो धनराशि कितनी है? ध्यान से समझना, मैंने कहा ये प्रिंसिपल है आपका, ये ये कहना चाह रहा है कि तीन वर्ष में कोई मिश्रधन सोलह सौ तीस रुपये हो जाता है, यानी कि तीन साल के बाद कोई राशि सोलह सौ तीस रुपये हो गई, कितनी हो गई? सोलह सौ तीस रुपये हो गई। कितने साल के बाद हो गई ये? तीन साल के बाद, तीन साल के बाद, है ना। फिर ये बोल रहा है चार साल के बाद कितनी हो गई? सत्रह सौ आठ हो गई, सत्रह जीरो आठ हो गई, है ना। ये चार साल के बाद इतनी हो गई, चार साल के बाद। तो मैंने कहा यहाँ से यहाँ तक ये चार साल है और यहाँ से यहाँ तक तीन साल है, तो ये कितना बचा? एक साल बचा, ठीक है।
क्लियर है? तो मैंने कहा इन एक वर्ष में जो 1630 रुपये था वो 1708 बन गया, तो ब्याज कितने का आया आप ये बताओ एक साल में। तो आप बोलोगे 8 में से 0 गया तो 8 बचा, 10 में से 3 गया तो 7 बचा, 17 में से 17 78, यानी कि एक वर्ष में 78 का ब्याज आया। तो इन 3 वर्ष में ब्याज कितना आएगा बता दो। एक साल का ब्याज 78 है तो 3 साल का ब्याज 3 गुणा 78, तीन अट्ठे चौबीस की चार, तीन अट्ठे चौबीस की चार हासिल 2 बचा, है ना, तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस आ गया। यानी कि प्रिंसिपल पे इतने रुपए ब्याज आने के बाद राशि इतनी हो गई, और इस पे ये इतने रुपए का ब्याज आने के बाद ये इतनी हो गई, मतलब प्रिंसिपल इससे दो सौ चौंतीस रुपये कम था। तो जो प्रिंसिपल है हमारा वो कितने रुपए था, तो 1630 माइनस दो सौ चौंतीस, दस माइनस चार यानी कि छः, यूनिट डिजिट छः आ रहा है क्या, आ रहा है, है ना, दस माइनस चार छः, तीन माइनस चार यानी कि तेरह में से चार गया तो नौ बचेगा, छियानवे आ गया, नाइन्टी सिक्स, है ना, दो जगह आ रहा है, क्या बात है, है ना। और देखो ये तीन हो गया तो तेरह बचा, तेरह सौ छियानवे रुपये आंसर आ जाएगा आपका, thirteen ninety six option number B हमारे सवाल का आंसर आ जाएगा। क्लियर? ये देखो एक साधारण ब्याज पे इतने रुपए की राशि छः वर्ष में इतनी हो गई, यह धनराशि समान ब्याज दर पे चार वर्ष में कितनी होगी? यह धनराशि समान ब्याज दर पर चार साल में कितनी होगी? ठीक है, अगर बत्तीस सौ साठ रुपये पाँच हज़ार चार सौ बीस हो गए, तो देखो बत्तीस सौ साठ रुपये इतने हो गए तो ब्याज कितने का आया, बस घटा दो। तो मैंने कहा इसमें से वो वैल्यू घटा दो, तो मैंने कहा जीरो माइनस जीरो जीरो, बारह माइनस छः यानी कि छः, चार माइनस तीन यानी कि एक, पाँच माइनस तीन यानी कि दो, इक्कीस सौ साठ का ब्याज आया क्या? बोलो जीरो में जीरो जीरो, छः छः बारह की दो, हासिल एक बचा, दो और चार चार, आ, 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 दो, एक मिनट, चौपन सौ बीस है, बत्तीस सौ साठ है, उल्टा घटा रहा हूँ मैं भी तो, जीरो बारह माइनस छः छः, तीन गया तो एक, दो, इक्कीस सौ साठ, ठीक है, इक्कीस सौ साठ सही घटाया, यानी कि ये जो आया है ये छः वर्ष का ब्याज है, तो छः साल में इतने रुपए का ब्याज आता है, ये छः साल का Simple Interest है। तो मैंने कहा एक साल का Simple Interest कितना आएगा, तो आप बोलोगे छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, तीन बचा, छः इंटू छः छत्तीस, जीरो, तीन सौ साठ रुपये Simple Interest आया। तो अगर एक साल का Simple Interest इतना है तो ये बोल रहा है यही धनराशि हो तो चार साल का ब्याज कितना आएगा, तो चार साल का ब्याज कितना बनेगा, चौदह सौ चालीस रुपये, ये Simple Interest आया चौदह सौ चालीस रुपये। तो जो आपका अमाउंट बनेगा ना, अमाउंट, अमाउंट कितने साल के बाद, चार साल के बाद अमाउंट बनेगा ना, चार साल के बाद अमाउंट वो कितना बनेगा, तो वो बनेगा प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो चार साल का ब्याज है चौदह सौ चालीस, प्रिंसिपल है आपका बत्तीस सौ साठ, तो बत्तीस सौ साठ रुपये मूलधन है, Simple Interest आपका चौदह सौ चालीस है, आंसर आपका कितना बनेगा, छः चार दस की शून्य है ना, चार दो छः और एक सात, तीन और एक चार, सैंतालीस सौ रुपये, यानी कि फोर्टी सेवन हंड्रेड आपके सवाल का आंसर आ जाएगा, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, इतने रुपए की राशि तीन साल में इतनी हो गई, तो पाँच साल में बहत्तर सौ रुपये की राशि कितनी होगी? देखिए चौंसठ सौ रुपये इतने रुपए हो गए तीन साल में, मतलब तीन साल में ब्याज कितने का आया, तो इस वैल्यू में से ये घटा दो, मतलब बीस में से डबल जीरो गए तो बीस बचा, और तिरासी में से चौंसठ गया तो ये तेरह में से चार गया तो नौ बचा, है ना, आठ में से सात गया तो एक बचा, उन्नीस सौ बीस रुपये, यानी कि तीन साल का ब्याज उन्नीस सौ बीस रुपये आया, है ना, तीन साल का ब्याज उन्नीस सौ बीस रुपये आया। एक साल का ब्याज कितना आया, तीन छंग अट्ठारह, तीन चौके बारह, जीरो, छः सौ चालीस रुपये। मैंने कहा ये बोल रहा उसी दर पर, अब दर निकालनी पड़ेगी, तो मैंने कहा यहाँ से रेट निकाल लेता हूँ मैं। रेट देखो, ये जो एक साल का ब्याज आया ना छः सौ चालीस रुपये, किस पे आया, मूलधन पे। मूलधन कितना है, चौंसठ सौ रुपये, चौंसठ सौ का दस परसेंट है, चौंसठ सौ का एक जीरो छुपा दो तो ये छः सौ चालीस क्या दस ही परसेंट होता है। अरे छः सौ चौंसठ सौ का दस परसेंट निकालोगे ना, दस परसेंट ये तो दो जीरो से दो जीरो कटेगा तो छः सौ चालीस ही तो बनेगा ये, मतलब रेट हमारी टेन परसेंट आ गई। कैसे निकालेंगे, तो ये छः सौ चालीस जो है एक साल का ब्याज, ये पूरे प्रिंसिपल चौंसठ सौ का कितना परसेंट है, तो आप कहेंगे दस परसेंट है। दस परसेंट आ गया रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका, ठीक है। आपने यहाँ पे क्या निकाल ली, रेट निकाल ली, है ना। अब ध्यान से समझना, अब बहत्तर सौ रुपये पाँच साल में इतने परसेंट की दर से कितने रुपए हो जाएंगे, तो देखो आपको अमाउंट निकालना है, अमाउंट, तो मैंने कहा अमाउंट मिश्रधन किस पे आएगा, मूलधन पे ही आएगा, तो मूलधन आपका कितना है, बहत्तर सौ रुपये है। अब एक बात बताओ, अगर आपको एक साल का ब्याज दस परसेंट मिलेगा तो पाँच साल का ब्याज दस पंजे पचास परसेंट मिलेगा, लेकिन पचास परसेंट तो ब्याज मिलेगा, इसका पचास परसेंट निकालें यानी कि छत्तीस सौ, और फिर छत्तीस सौ जोड़ें, इसकी बजाय पचास परसेंट ब्याज है उसमें सौ परसेंट मूलधन जोड़ दे तो डेढ़ सौ परसेंट ही निकालना सीधा, यानी कि इसका डेढ़ सौ परसेंट होता है तीन बटे दो, यानी कि आधा करके तीन का गुणा कर दो, ठीक है। तो दो से कटेगा ये छत्तीस बार, छत्तीस या एक सौ आठ आ गया, यानी कि एक सौ आठ डबल जीरो, ये तीन बटे दो क्या है, तो ये तीन बटे दो आया है डेढ़ सौ परसेंट से। देखो मैंने कहा Simple Interest आएगा फिफ्टी परसेंट, प्रिंसिपल आया है, प्रिंसिपल होता है हंड्रेड परसेंट, जो अमाउंट बनेगा क्या वो वन फिफ्टी परसेंट नहीं बनेगा, और वन फिफ्टी परसेंट हो या तीन बटे दो हो, एक ही तो बात है। तो ये जो तीन बटे दो है वो ऐसे आया है, है ना, जनरल चीज़ें पता होनी चाहिए। दस आठ सौ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मन तो है कि पूरा ही Topic पढ़ा दूं, अभी कोई ज़्यादा समय नहीं हुआ है मेरे को पढ़ाते पढ़ाते, बावन मिनट हुआ है, पर क्षमा चाहता हूँ, अभी विशाल सर की क्लास है, इसी स्टूडियो से है, है ना, और अभी दो बजने वाली है, लगभग छः मिनट बचे हैं, दो बजे दो दस दो पाँच पे ऐसी कुछ होती है उनकी क्लास शायद।
तो जब कोई टाइप शुरू कर दूंगा तो ख़त्म नहीं हो पाएगा, तो अधूरा रह जाएगा वो। इसलिए अब मैं सोच रहा हूँ कि चार टाइप हो गए हैं, ठीक है, कल बचे हुए सारे टाइप करवा दूंगा, किस्तें विस्तें जितनी भी है चीज़ें इसमें सवाल आए हैं, और इसको इसको अपन कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना, है ना। मैं तीन सवाल थे पर अब हो नहीं पाएंगे इतना जल्दी। चलो कल मिलते हैं, बाय बाय।